नमस्ते एवरीवन, Monica Astrology में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं सिंह लग्न की और जनवरी के राशिफल की। तो जनवरी का महीना सिंह लग्न वालों के लिए किस प्रकार की परिस्थितियां लेकर आ रहा है और कैसे अपने पूरे ही महीने को प्लान करना है, ये हम आज जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ग्रह गोचर की। देखिए, तेरह जनवरी को मंगल मार्गी होने जा रहे हैं, यानी कि बारह तारीख से मार्गी होंगे, तेरह तारीख से आपको उसके रिजल्ट्स मिलने शुरू हो जाएंगे। चौदह जनवरी को सूर्य मकर राशि में प्रवेश करेंगे। सत्रह जनवरी को शनि कुंभ राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं। बाईस जनवरी तक शुक्र मकर राशि में है, उसके बाद वो कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। उनतीस दिसंबर से अठारह जनवरी को बुध वक्र अवस्था में रहेंगे और बुध का कोई भी परिवर्तन नहीं है, वो धनु राशि में ही पूरे ही महीने रहने वाले हैं। तो इस प्रकार से ग्रह गोचर है। अब शुरुआत करते हैं आपके लग्न से। देखिए, लग्न का स्वामी सूर्य है। सूर्य पंचम भाव में बुध के साथ चौदह तारीख तक है, उसके बाद सूर्य आपके सिक्स्थ हाउस में चले जाएंगे। तो शुरू के जो तेरह चौदह दिन का समय है वहां कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा है। यहाँ सूर्य बुध की युति बहुत अच्छी है क्योंकि लग्नेश और ग्यारहवें स्थान का अधिपति खुद पंचम भाव में है, तो ये एक बहुत ही पॉजिटिव सिचुएशन है आपके लिए, बहुत ही लाभकारी समय मैं कहूंगी। उसके बाद आपके जो लग्न लॉर्ड है वो आपके सिक्स्थ हाउस में और शुक्र के साथ युति करेंगे। तो यहाँ पर क्या होता है कि अगर कोई भी अपॉर्चुनिटी मिलती है उसको, अगर आप कोई भी प्रकार का आपका इंटरव्यू है तो वहां पर चौदह तारीख तक आपका कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा रहेगा। मगर उसके बाद भी मैं कहूँ कि शुक्र के साथ उसकी युति है तो ये एक आपके प्रेजेंटेशन को बहुत ज्यादा पावरफुल बनाती है। और जैसे ही सत्रह तारीख निकलती है तो सत्रह तारीख के बाद लग्न के ऊपर शनि की भी दृष्टि पड़ेगी और मंगल की दृष्टि तो पूरे ही महीने यहाँ पर लग्न पर है। उसके साथ साथ बारह तेरह तारीख से ये मार्गी दृष्टि पड़ेगी, तो कॉन्फिडेंस मटेरियलाइज हो जाएगा अपॉर्चुनिटी में। तो आप कोई भी प्रकार की अपॉर्चुनिटी है आपके लिए, सामने कोई इंटरव्यू है, तो आपका प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा रहेगा और आपके सिलेक्शन होने के चांसेस बहुत हाई है। वहां पर एक तरह से कोई भी बदलाव है उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं, कोई घबराने की सिचुएशन नहीं है। थोड़ा अगर कॉम्प्रोमाइजिंग पोजीशन के साथ भी आगे बढ़ना पड़े, यानी कि उन्नीस बीस परिस्थिति हो, तो आप एक्सेप्ट कर लीजिएगा, क्योंकि ये अपॉर्चुनिटी आपके लिए बहुत ही बेहतर परिणाम लेकर आएगी। टेक्निकली बहुत परफेक्ट बनाएगी, प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा रहेगा, आत्मविश्वास और एनर्जी बहुत ज्यादा रहेगी। एक चीज मैं जरूर कहूंगी कि मंगल की दृष्टि लग्न पे, साथ में शनि की भी दृष्टि यहाँ पर रहेगी और शुक्र भी बाईस तारीख के बाद आपके लग्न को देखेंगे, तो वहां पर आपके लिए परिस्थितियां बहुत ही अमेजिंग है। तो कोई घबराने की सिचुएशन नहीं है, कुछ भी नयापन है, नया जॉब, नया बिजनेस एक्सेप्ट किया जा सकता है। अब बात करते हैं सेकंड हाउस की। सेकंड हाउस का स्वामी बुध है। बुध जो है वक्र अवस्था में और वो भी पांचवें घर के अंदर है।
देखिए, फैमिली मैटर में थोड़ा सा शांति बना के रखना और फैमिली और बच्चों के साथ आपके क्लैशेस होने की संभावनाएं बहुत ज्यादा है, क्योंकि पांचवा घर संतान का होता है। तो अभी सेविंग्स जो है उसको जो भी आप कोई भी प्रकार का इन्वेस्टमेंट भी करते हैं तो एडवाइस लेकर कीजिएगा तो ज्यादा बेटर रिजल्ट्स मिलेंगे आपको। वैसे बहुत घबराने की सिचुएशन नहीं है, पांचवें घर में कोई प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन मुझे नहीं नजर आती, क्योंकि ये जो सेकंड हाउस के ऊपर गुरु की जो दृष्टि है वो पूर्ण रूप से आपके लिए सेविंग्स में बढ़ोतरी करेगी और इन्वेस्टमेंट के लिए प्रॉपर गाइडलाइन भी प्रदान करेगी। मगर बहुत ज्यादा कोई भी क्लैशेस वाली स्थिति हो तो उसको आपको अवॉइड करना ज्यादा बेहतर है। अब बात करते हैं तृतीय भाव की। तृतीयेश जो है शुक्र बनकर आपके 22 तारीख तक सिक्स्थ हाउस में, उसके बाद सातवें घर के अंदर, मगर ये सूर्य के साथ है, लग्नेश के साथ है, केतु यहाँ पर स्थित है। तो देखिए, कोई भी बिजनेस अपॉर्चुनिटी, कोई भी जॉब के अंदर बदलाव करने की स्थिति है, इनिशियली आपको थोड़ी सी घबराहट रहेगी, मगर जैसे ही महीना आगे निकलता है और सेवनटीन्थ के बाद की परिस्थितियां, मैं कहूँ कि सत्रह तारीख के बाद जो परिस्थितियां हैं कि जहां पर थर्ड हाउस का अधिपति जो है वो धीरे धीरे आपके लिए बेटर रिजल्ट्स जनरेट करेगा और अगर कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसके लिए आपको परिणाम बहुत अच्छे मिलेंगे। और 22 तारीख के बाद सूर्य सूर्य क्या शुक्र और शनि की ये युति यहाँ पर जो बनती है वो एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी क्रिएट करती है। तो अगर खुद का कोई सेटअप करना चाहते हैं, कोई भी पार्टनरशिप करना चाहते हैं, कोई नया इनिशिएटिव लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। बहुत ही फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग समय है, टेक्निकली काफी परफेक्ट बनाएगा आपको। डिस्प्यूट से दूर रहना है, कोई भी चीज में डिस्प्यूट में नहीं पड़ना। अगर आपको लगता है कि छोटी सी चीज के अंदर क्लैश होने वाला है तो वहां आपको बहुत स्मार्टली चीजों को छोड़कर अपनी पॉजिटिविटी को आगे बढ़ाना है। अब बात करते हैं आपके चतुर्थ भाव की। चतुर्थ भाव का स्वामी मंगल है, बारह तारीख के बाद मार्गी हो जाएंगे, तो अपने खुद के घर को देखेंगे तो ये एक प्रॉपर्टी का बहुत एक्सेलेंट योग बनता है। बारह तारीख के बाद आपके लिए प्रॉपर्टी से कनेक्टेड कोई भी कार्य है वहां पर आपके लिए बेटरमेंट, प्लस सत्रह तारीख के बाद शनि की दृष्टि भी आपके चतुर्थ भाव को देखेगी, तो अब आप प्रॉपर्टी को लेकर बड़े डिसीजंस बहुत ही आराम से ले सकते हैं। और एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट यह है कि गुरु की भी दृष्टि यहाँ पर है और अब तीनों ही मार्गी अवस्था में है, तो कोई भी प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं या प्रॉपर्टी बेचना चाहते हैं, नया घर लेने की परिस्थिति अगर क्रिएट होती है तो बहुत एक्सीलेंट योग है। अगर आप आ, कोई भी आ, कहते हैं ना मदरलैंड से कनेक्टेड कोई प्रॉपर्टी का आ, कोई भी केस चल रहा है तो वहां पर भी चीजें बाहर आएगी, लोगों के साथ डिस्कशंस होंगे, तो वहां आपके लिए पॉजिटिविटी और फाइनेंशियली काफी बेटरमेंट होगा।
एक तरह से आ, कहते हैं ना कि अगर माता के साथ क्लैशेस हो रहे थे तो वहां पर भी एक तरह से मंगल का मार्गी होना आपके लिए काफी रिलीफ का समय है। दूसरी चीज मैं कहूंगी कि जो भी मतलब कोई जमीन खरीदना चाहते हैं तो भी बहुत अच्छा है। पुरानी जमीन खरीदना चाहते हैं या पुराना घर खरीद कर उसको रिनोवेट करवाना चाहते हैं तो भी अच्छा है। जो भी जमीन खरीदने बेचने के बिजनेस में है उनके लिए, जो बिल्डर्स हैं, जो कंस्ट्रक्शन वाले हैं, उनके लिए भी एक्सीलेंट समय शुरू हो रहा है। उनके लिए बहुत अच्छे कॉन्ट्रैक्ट्स मिलेंगे उनको, उनके लिए फाइनेंशियली बहुत अच्छा और ये मानसिक रूप से काफी मजबूत समय है। मगर एक चीज मैं जरूर कहूंगी कि लग्नेश सिक्स्थ में जाएगा तो थोड़ा आपको भी कहीं पर लगता है कि अपॉर्चुनिटी मिलती है और वहां पर आपको उन्नीस बीस आपको कहीं पे कॉम्प्रोमाइज करना पड़े तो एक बार शुरुआत के लिए आप कर दीजिएगा, वहां पर आपको आगे जाकर बहुत अच्छे रिजल्ट्स प्राप्त होंगे। अब बात करते हैं पांचवें घर की। पंचम भाव का अधिपति अष्टम में और बुध वक्रावस्था में। यहाँ पर संतानों के साथ बहुत क्लैशेस होने की संभावना है। संतानों की थोड़ी संगत खराब हो सकती है, यहाँ उनके जो सर्कल ऑफ फ्रेंड्स है उनको थोड़ा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। वहां पर थोड़ा मुझे लगता है कि उनका फोकस खराब होने की संभावनाएं बनती है। कोई स्टूडेंट्स भी है तो उनका भी फोकस यहाँ पर थोड़ा डिस्टर्ब होता हुआ मुझे नजर आता है। हाँ, अगर आप लैंग्वेजेस की एजुकेशन लेना चाहते हैं या रिसर्च में है या कोई भी कहते हैं ना कि फाइनेंस के अंदर है, बैंकिंग सेक्टर के अंदर है, तो आपके लिए बहुत ही अच्छी परिस्थिति बनती है। रिसर्च बहुत अच्छा हो पाएगा। मगर भटकाव की स्थिति तो डेफिनेट बनती है। यहाँ पर आप अपने कोर्स को छोड़कर किसी दूसरे कोर्स की तरफ आगे बढ़ते हैं तो वहां आपको थोड़ा सा संभलना चाहिए। इतने बड़े डिसीजंस लेते वक्त थोड़ा इन्हें बहुत बड़े बदलाव की स्थिति नहीं है। अब बात करते हैं आपके सिक्स्थ हाउस की। तो देखिए, सिक्स्थ हाउस का अधिपति जो है वो है शनि है, और शनि यहाँ पर सूर्य और शुक्र इन तीनों की युति यहाँ पर 14 से 17 तारीख के बीच का समय थोड़े स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा। और वहां पर मुझे लगता है कि क्लैशेस हो सकते हैं छोटी-छोटी चीजों में कार्यस्थल के अंदर, तो वहां थोड़ा डिस्प्यूट या कोई बड़े डिसीजंस लेते हैं तो वहां पर छोटे-मोटे क्लैश होते हैं, तो उसमें शांति से चीजों को डील कीजिएगा। और अगर हेल्थ से कनेक्टेड चीजों में कहूँ तो स्टमक रिलेटेड चीजें और डायबिटीज से कनेक्टेड प्रॉब्लम्स आपको इनिशियली 22 तारीख तक ये परिस्थिति बनती है कि जहां पर ऐसी परिस्थितियां क्रिएट होगी। बोन से कनेक्टेड प्रॉब्लम्स भी हो सकती है। और छठे घर के अंदर जब भी जैसे सूर्य का भ्रमण 14 तारीख के बाद होगा और 17 तारीख के बाद शनि यहाँ से निकल जाएंगे, तो एक तरह से रिलीफ ही है। मगर तो भी जो 14 से 17 के बीच का समय है, 4-5 दिन का समय, वहां पर स्वास्थ्य का थोड़ा ज्यादा ध्यान रखिएगा। देखिए, अगर कोई भी प्रकार की लोन लेना चाहते हैं तो वहां पर कोई प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन नहीं है, इस प्रकार की परिस्थितियों में आगे बढ़ा जा सकता है। आ, एक रिस्क टेकिंग जो समय कह सकते हैं उसमें आप आगे बढ़ सकते हैं, कोई ऐसी घबराने की स्थिति नहीं है। शत्रु आप पर हावी नहीं हो पाएंगे, मगर आपको थोड़ा डिसिप्लिन के साथ आगे बढ़ना ये डेफिनेटली ये समय आपको सिखाएगा, क्योंकि ये एनर्जी काफी ट्रांसफॉर्मेटिव है, तो वहां पर आपको थोड़ा शांति से परिस्थितियों को डील करना पड़ेगा। सातवें घर की बात करते हैं। सातवें घर में एक तरह से कहा जाए कि सत्रह तारीख का पहले का समय है, तो वहां पर बहुत बड़े क्लैशेस में मत पड़िएगा पति पत्नी के संबंधों के अंदर। सत्रह तारीख के बाद आपका बेटरमेंट होगा। जहां पर संबंध खराब है, सत्रह तारीख के पहले बहुत बड़ा मतलब कोई भी ऐसा अगर पति पत्नी के संबंधों में कोई भी क्लैश होते हैं तो उसको बहुत ज्यादा सीरियसली मत लीजिएगा। सत्रह तारीख के बाद परिस्थितियों में सुधार है और वहां पर शुक्र भी बाईस तारीख के बाद एंटर होंगे, तो शनि और शुक्र की जो युति सातवें घर में बनती है, ये कहीं ना कहीं पहले से अगर कोई भी चीजें सॉल्व नहीं हो पाई तो उसको सॉल्व करने में आपकी डेफिनेटली मदद करेगी। यहाँ अंडरस्टैंडिंग धीरे धीरे बैठेगी, एकदम नहीं बैठेगी, तो परिस्थितियां संभलने का समय है। नए बिजनेस पार्टनरशिप करना चाहते हैं तो सत्रह तारीख के बाद कर सकते हैं, बहुत ही एक्सेलेंट समय है। अगर कोई भी नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, कंस्ट्रक्शन, ऑयल, मेडिसिन, खाने पीने का व्यापार, इस प्रकार की कोई भी परिस्थिति आप आगे बढ़ना चाहते हैं, टेक्निकली कोई भी काम शुरू करना चाहते हैं, और जो भी आईटी है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में है, केमिकल इंजीनियरिंग में है, उन सभी के लिए बहुत अच्छी परिस्थिति है। तो ये इवन कंस्ट्रक्शन और जो भी आ, कहते हैं ना कि आर्किटेक्ट इंटीरियर डिजाइनिंग के अंदर है, उनके लिए भी बहुत, ये महीना पूरा ही उनके लिए तो बहुत ही एक्सेलेंट है, और बाईस तारीख के बाद तो बहुत ही एक्सेलेंट समय रहेगा आपके लिए। कॉन्ट्रैक्ट्स बहुत ही पॉजिटिव आगे बढ़ेंगे और आपको काफी अच्छा रिजल्ट प्राप्त होगा। अष्टम भाव की बात करते हैं। अष्टम भाव में गुरु स्वगृही पोजीशन में है, तो रिसर्च के लिए बहुत अच्छा है। फॉरेन लैंड से कनेक्टेड चीजों में पूर्ण रूप से आपको सफलता प्राप्त होगी। यहाँ पर कोई घबराने की सिचुएशन नहीं है। थोड़ा इतना जरूर कहूंगी कि सत्रह तारीख के बाद आपके लिए वहां पर और भी बेहतर परिस्थिति होगी और गुरु का सपोर्ट आपको पूर्ण रूप से प्राप्त होगा। ये अनएक्सपेक्टेडली प्रॉपर्टी में अब आपको गेन होना शुरू होगा। जहां पर भी अटके हुए कार्य है वहां पर आपको बेटरमेंट मिलेगा। नवम भाव की बात करते हैं। नवम भाव का अधिपति मंगल वक्र अवस्था में है। बारह तारीख के बाद वो मार्गी होंगे। आध्यात्मिक चिंतन में थोड़ी सी कमी मुझे नजर आती है, मगर यात्राओं को लेकर भी अभी थोड़ा सा डिस्टर्बेंस होगा। बाईस तारीख सॉरी राहु का जो ये भ्रमण यहाँ पर है, तो पिता के साथ कोई भी प्रकार का क्लैश है तो वहां पर आपके बारह तारीख के बाद बेटरमेंट की परिस्थिति है। अगर आप मेडिसिन के अंदर मास्टर्स करना चाहते हैं तो वहां पर आपके लिए रिसर्च के लिए बहुत अच्छी परिस्थितियां बनती है। भाग्य का जो सपोर्ट आपको कहीं ना कहीं प्राप्त नहीं हो पा हो पा रहा था, तो अब ये मंगल का मार्गी भ्रमण आपके भाग्य को आपके कर्म के साथ जोड़ेगा। तो वहां पर क्योंकि ये भाग्येश कर्म स्थान में वक्री थे, अब मार्गी होंगे तो वो आपको रिजल्ट्स ज्यादा प्रदान करेंगे। दशम भाव की बात करते हैं। दशमेश जो है शनि बनकर आपके सिक्स्थ हाउस में, बाद में बाईस तारीख के बाद सेवन हाउस में, तो यहाँ पर जो है कि पराक्रम का अधिपति और प्लस आपके दसवें घर का अधिपति और लग्नेश की युति सिक्स्थ हाउस में है, तो यहाँ पर क्या होता है कि कोई भी बड़े इनिशिएटिव अगर आप लेते हैं तो इनिशियली थोड़ी घबराहट जरूर रहेगी। यहाँ मंगल है तो आपका एनर्जी लेवल बहुत अच्छा रहेगा, मगर रिस्क टेकिंग डिसीजंस लिए जा सकते हैं। कंस्ट्रक्शन, मेडिसिन और बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा है। नए इनिशिएटिव लेना चाहते हैं तो बहुत ही एक्सेलेंट परिस्थिति मैं कहूंगी। कोई भी रिस्क को उसको उठाया जा सकता है। सत्रह तारीख के बाद परिस्थितियां और भी फेवरेबल है और अथॉरिटीज के साथ आपको एक तरह से कहूं कि मंगल जो है वो बहुत डोमिनेटिंग बना देता है, तो थोड़ा डोमिनेटिंग अप्रोच से बचिएगा। बहुत ज्यादा मतलब एक अंडरस्टैंडिंग के साथ चलेंगे तो परिस्थिति का लाभ ज्यादा मिलेगा। अगर डोमिनेटिंग होकर चलेंगे, क्योंकि सिंह लग्न वाले जो होते हैं वो काफी डोमिनेटिंग होते हैं, वहां पर उनको आत्मविश्वास तो बहुत अच्छा रहता है, मगर कभी ना कभी मंगल की दृष्टि यहाँ पर पड़ती है तो ये बहुत ज्यादा मतलब एनर्जी बहुत ज्यादा हो जाती है, तो उनको थोड़ा सा शांति से चीजों को डील करना चाहिए, तो आपके लिए बहुत अच्छी संभावनाएं बनती है, सबका सपोर्ट भी प्राप्त हो पाएगा। <clears throat> ग्यारहवें स्थान की बात करते हैं। लाभ का अधिपति जो है वक्र अवस्था में है, तो एक तरह से जो लाभ आपको चाहिए वहां पर थोड़ी सी कमी है और 18 तारीख के बाद उसमें थोड़ा बेटरमेंट होगा। लाभ में थोड़ा सा आपको लगेगा कि बाधा आ रही है, मगर उसमें धीरे धीरे आपको बेटरमेंट प्राप्त होगा। और अठारह तारीख अठारह तारीख निकलते ही जैसे ही मार्गी बुध होंगे वो खुद के ही घर को देखते हैं, वैसे वक्र अवस्था में भी वो नुकसानदायक नहीं है। मगर इतना जरूर कहूंगी कि जो भी स्टूडेंट हैं उनको थोड़ा अपने जो भी कहते हैं ना कि नोट्स बनाते हैं या कोई भी ईमेल करते हैं तो वहां पर आपको, या आपके कोई भी प्रकार का आपके पास मोबाइल है या लैपटॉप है या जो चीजें खराब हो सकती हैं, तो 18 तारीख तक इस तरह की परिस्थितियां होंगी, या ईमेल राइटिंग में मिस्टेक्स हो सकती है, लिखने में कुछ मिस्टेक्स हो सकती है, डॉक्यूमेंटेशन में गड़बड़ हो सकती है, तो दो से तीन बार चेक करिएगा तो ज्यादा अच्छा रहेगा, तो लाभ में प्रॉब्लम नहीं आएगी, नहीं तो कहीं ना कहीं डॉक्यूमेंट्स अटक जाते हैं ऐसी स्थितियों में, तो इस चीज का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। बारहवें घर की परिस्थिति कहूँ, गुरु का पूर्ण रूप से बारहवें घर के ऊपर देखना और शनि यहाँ सत्रह तारीख के बाद जब सिक्स्थ हाउस से दृष्टि हटाते हैं तो जो भी केस से जुड़े हुए प्रॉब्लम है, लीगल मैटर चल रहा है, उनके लिए बहुत रिलीफ है। और एक तरह से मेडिसिन से रिलेटेड कोई भी खर्चे हैं तो उसमें भी काफी रिलीफ है। और स्ट्रेस में थोड़ा आपके लिए कहूँ कि ट्वेल्थ हाउस में से हटते ही आपके लॉसेस में से आपको प्रॉफिट की तरफ लेकर जाता है ये। और जो भी फॉरेन लैंड से कनेक्टेड चीजों में बाधाएं आ रही थी उसमें अब उसमें सत्रह तारीख के बाद कहूँ कि गुरु की दृष्टि तो यहाँ पर पूर्ण रूप से पूरे ही महीने है, तो चीजें आगे बढ़ पाएगी, जो भी बाधा थी वो दूर हो पाएगी। तो एक तरह से बेहतर समय ही कहूंगी। देखिए, जो भी परिस्थिति है मैंने आपके सामने रख दी है। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। अगर आप मुझसे कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मैंने अपना ईमेल आईडी दिया हुआ है, astrologymonica@gmail.com। आप उसमें मेल कर सकते हैं। मैं आपको पूरी ही जानकारी प्रदान करूंगी कि कैसे मुझसे कांटेक्ट किया जाए और कैसे मुझसे कंसल्टेशन लिया जाए। अपनी परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए अपने पूरे ही महीने को प्लान कीजिए और हमेशा खुश रहिए। Thank you so much. जय श्री कृष्ण।